हमारे साथ में इस समय कैबिनेट मंत्री Anil Rajbhar जी हैं, सीधे उनसे बात करेंगे। सर, चुनावी मौसम है, तमाम तरह के बयान भी आ रहे हैं। Mayawati ने एक ट्वीट किया है, बसपा सुप्रीमो है, और उन्होंने कहा है कि इस समय भाजपा, सपा, कांग्रेस सब प्रलोभन दे रहे हैं तमाम तरह का, लेकिन लोग जो है वो भ्रमित ना हो। उनका कहना है कि जब सरकार में रहे तब कुछ किया नहीं और अब वादे कर रहे हैं।
देखिए, उत्तर प्रदेश की सम्मानित जनता ने चार बार मौका दिया है Mayawati जी को। उनके बारे में जानने के लिए प्रदेश की जनता के पास कुछ बचा नहीं है। और और इस बात को बहुत अच्छी तरीके से वो जानती हैं। इसीलिए जो आज एक सोशल मीडिया पर राजनीति का एक फैशन चल पड़ा है, उसका वो हिस्सा बन रही है। कभी धरातल पर तो जाना नहीं है, कभी जनता के बीच में तो जाना नहीं है। तो इस तरह के उल जुलूल की बात करना, और मैं आपको मैं बता रहा हूँ बहुत बड़ी बात कि इस बार जो उत्तर प्रदेश का हमारा दलित वर्ग है, वो बड़े पैमाने पर, जो हम 300 पार की बात करते हैं, प्रदेश में 2017 को दोहराने की बात करते हैं, 2017 से भी मजबूत और सशक्त सरकार बनाने की जो हम बात करते हैं, उसके पीछे जो बड़ा आधार है, दावे के साथ मैं कहना चाहता हूँ कि दलित वर्ग का एक बहुत बड़ा हिस्सा आज की तारीख में पूज्य मोदी जी के नारे के साथ, सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास और सबके प्रयास के नारे के साथ दलित वर्ग का बहुत बड़ा हिस्सा जुड़ चुका है और हमारी सरकार बनाने में वो बहुत बड़ी सहयोगी की भूमिका में आगे आकर खड़ा होने वाला है। तो फ्रस्ट्रेशन में ये बातें निकल रही हैं। राजनीति में ये लोग अपने अस्तित्व को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। दरअसल कुछ बचा नहीं इनके पास, कैसे राजनीति जिंदा रही, जिंदा रहे, बस इस बात की छटपटाहट है। और उसमें उलझुल का क्या है, मोबाइल उठाया, ट्वीट कर दिया। जनता के बीच में जाकर कभी पूछे ना किसी दलित के बीच में बैठकर कि दलित आज क्या सोचता है। आज 80 करोड़ लोगों को देश के अंदर हम मुफ्त में राशन दे रहे हैं। उत्तर प्रदेश के अंदर हमारा जो दलित वर्ग, उसका सबसे ज्यादा लाभान्वित होने वाला हमारा दलित वर्ग है, जो ये अन्न योजना हम चला रहे हैं। हम उनको आज उज्ज्वला गैस दे रहे हैं, आज उनको हम तेल देने की व्यवस्था हमारे मुख्यमंत्री जी ने किया है। तो ये कहाँ है, इनको कुछ पता नहीं है, जमीन पैर के नीचे से खसक गई है, कोई अंदाजा नहीं है। ये अपना अस्तित्व बचा लें 2022 में, वही बहुत बड़ी बात होगी।
सर, तीन दिन से सपा अध्यक्ष अखिलेश यादव का बुंदेलखंड दौरा चल रहा है, ओम प्रकाश राजभर भी उनके साथ लगे हुए हैं साथ में, और बाकी जो सहयोगी दल है वो भी लगे हैं। क्या लगता है बुंदेलखंड पर जिस तरह से नज़र लगी है इस समय सपा की?
बुंदेलखंड पूरी तरीके से पहले भी भाजपा के साथ था और आज भी है। और हमारा ये मीडिया वर्ग, राजनीतिक के बड़े-बड़े विश्लेषक और समीक्षा करने वाले समीक्षक 2019 के लोकसभा के चुनाव में सपा और बसपा के गठबंधन को सबसे बड़ा राजनीतिक गठबंधन कहा करते थे। उसका हश्र क्या हुआ?
तो ये जो समाजवादी पार्टी का ड्रामा चल रहा है उसका हश्र क्या होगा, अभी बस दो तीन महीने बाद बस इंतजार करना है, आप देखिएगा इनका हश्र क्या होगा। और ये पिछले बार से भी नीचे आ नहीं आ गए तो आप बताइएगा।
एक आखिरी सवाल सर, प्रियंका गांधी प्रदेश भर में प्रतिज्ञा रैली कर रही हैं, स्कूटी बांटने की शुरुआत कर दी सरकार बनने से पहले ही। दूसरी तरफ कांग्रेस कार्यालय के बाहर ही राजस्थान से आए तमाम बेरोजगार हैं, वो धरने पर बैठे हैं। उनका कहना है कि उनको वहाँ पर भर्ती और इस तरह की समस्याएं। कांग्रेस के कई लोग कहते हैं कि भाजपा का स्पॉन्सर है कार्यक्रम।
अब जो आरोप लगा लें, लेकिन इस देश के गरीबों का हिस्सा खाने वाले कांग्रेसी क्या बात करेंगे। और आप देखिएगा 2022 में कोई नाम लेने वाला भी नहीं बचने वाला है। इस बार के चुनाव में नाम लेने के लिए भी कोई वहां बचने वाला नहीं है। कांग्रेस एक सीट भी नहीं जीतेगी।
तो ये थे हमारे साथ में Anil Rajbhar जी, जिनका साफ कहना है कि जो दावा कर रही है भाजपा 2022 में पिछली बार से भी ज्यादा सीटों के साथ सरकार बनाने की, उसके पीछे एक बड़ा जो आधार है वो है दलित वोट बैंक। कैमरा सहयोगी वीरेंद्र के साथ शैलेश अरोरा, ABP Ganga, लखनऊ।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।